नौरातर चल रहा है वुरत की वही वही रोज की डिशेश खाके बोर हो गयोंगे ना पर क्या करें? वुरत की डिशेश ही लिमेटेड है ना तो चलिए इन ही वुरत की सारी टिपिकल इंगरेडेडेंट के साथ बनाएंगे एक बहुत ही फेमस डिश मसाला डोसा और वो भी व तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखे और एक भी स्टेप मिस्स न करें ताकि आप भी ऐसा मज़दा रड़सा बना सके तो बैटर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक कब भीगो और साबुदाना सी इसली समैश हो रहा है इतने अच्छे से भीग चुका है ल तो आहितें हम एक मिक्सटेस कर लेते है इसे के साथ में डालने वाला समख चावल शमक को भी मैंने लगबग 20 मिनिट के लिए वीगो के रख था जितना शाबुदा ना लीया उसका आदा मैने समक चावल लियाह यह भी इसमें त्रांसकर कर लेते है अब इसमें जाएगा दो बड़े चम्मच दही, दही के साथ साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, नमक मैंने सेंदा नमक लिया है, you can also add regular salt instead, थोड़ा सा पानी अड़ कर लेते हैं, और इसे कर लेते हैं अच्छे से ग्रैंड, अब यह जो बैटर है, हम हमारे regular डोसे का जो बैटर बनाते उतना थिक तो नहीं बनेगा, पर आप जितना हो सके उसे इतना थिक बनने के कोशिश करें, पर consistency जो हो फ्लोइंग होनी चाहिए, वीडियो के अंत में मैं इस बैटर को बिना शाबू दाना भीगोए, बस पाच मिनट में कैसे तायर करें यह बताऊंगा, तो इस वीडियो को आखिर तक जुरू देखे, तो चलिए बैटर जो हमारा बन गया है, तो बढ़ते हैं नेक्स्टेप के और यानि की आलो का मसाला, अब रेगिलर रोसा सब चीज़े बनती है, अल्मूस्ट वेसे ही बनेगी, बस जो इंग्रेडिन्स वरत में नहीं काते ह कर लिया है, गरम तेल में हम डालेंगे थोड़ा से जीरा, बारिक कटिवे हरी मिर्च, और उसके साथ इसमें जाएगा एक चमच अध्रक, और ये सब चीज़े एक मिनिट के लिए हम सौते कर लेते हैं, आज कल तो ट्रेंडी चल रहा है, जो भी चीज आप रत को नहीं का सक इसे उरत में खाने लाएं कैसे बनें, ये डिश भी उसी का नतिजाएं, वैसे ये चैलेंजिंग तो है कि लिमिटेड इंग्रीडेंट्स में कोई ऐसी डिश बनाना जो धेर सारी इंग्रीडेंस से बनती हो, और लोग बना भी लेते हैं, और मेरा तो हमेशा ये ही मोटर आ है कि भाई, एक्स्पिरेंट करते रहो, खाते रहो और दूसरों को खिलाते रहो, आपने कोंसी ऐसी डिश साथ एक्स्पिरेंट किया है, किया है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइए, तो चलिए, ये अच्छे से सौते हो गए, अब मैंने इसमें एड़ कर दिया है, दो आखिर में एड़ कर रहेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक, नमक जो है मैं इसमें भी सेंदा नमक इस्तमाल कर रहा हूँ, और ये जो आमारा आलू का मसाला है वरतवाला, वो भी अल्मोस्ट तयार हो चुका है, सबसे लास्ट में इसमें एड़ कर लेते हैं, बारिक कटवा ध चटनी, ये चटनी बनाना भी बहुत ही सिंपल है, जैटपट बन जाती है, तो चली मिक्सर जार में एड़ कर लेते हैं, ग्रेटेड कोकनट लिया है, और मुठी बर हरा दनिया डाल दिया है, मैंने इसका कोई नाप नहीं होता, बहुत बढ़िया टेस्ट देते हैं, दनिय कर लेना है, और अपने मन चाही थिकनिस के आप इसे चटनी बना सकते हो, तो देखा कितना आसान था ये चटनी बनाना वरत वाली, इसमें एक भी इंग्रेडेट ऐसा नहीं है, जो वरत को नहीं चलता है, हाँ, अधरक है, इसमें भी आप अधरक स्किप कर दे, कोई दालेंगे नॉर्मल डोसी की तरह, ब्यूटिफुल, आप कर्ची की जगाए कटोरी से भी इस डोसी को फिला सकते हो, या फिर उससे भी आसान तरीका है कि पैन ले, उस पैन में बैटर डालके, उस पैन कोई स्वर कर ले, पैन परफेक्ट गूल होता है, तो डोसा भी आटम से से शेखना है, नॉर्मल डोसा तो हम एक ही साइड से से शेखते हैं, पर ये डोसा थोड़ा सा अलग है, वरत वाला है न, इसमें मोईस्चर थोड़ा ज्याद होता है साभू दाना और समक चावल के वज़े से, इसलिए हमें इसे दोनों साइड से से शेखना है, देखे न अगर साभू दाना पहले से भीगव हो है, तो हाडली आदे घंटे में ये डोसे बन जाएंगे, और अगर ये डोसा आपको बहुत ही जटपड बनाना है, तो आप रेडी मेड साभू दाने का और समक चावल का जो आटा मिलता है मार्केट में से वो बन लाके भी ये डोसा बना सकते हो, एक कप साभू दाने का आटे में आधा कप समक चावल का आटा एड कर दीजे, और पानी डालके नमक डालके बस परफिक कंसेस्टेंसी का बैटर बनाईए, और आप उससे भी डोसे बना सकते हो, इस नव रत्र में ज़रूर ट्राय कोईजे, घर बाले भी बहुत दमदार है, अगर ये वरत वाला मसाला डोसा आपको पसंद आया, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजे, और उसके साथ मेरे कुमार्स कीचन चैनल को सब्सक्राब कर दीजे, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद,